नमस्कार साथियों, आज हम आपके साथ जो अभी हाल में होने वाली रीट परीक्षा हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह किया है, जो ये कक्षा छः में NCERT की किताब है हमारे अतीत भाग प्रथम, उसका इसके तहत इस किताब में भाग प्रथम ग्यारह पाठ हैं। इन ग्यारह पाठों में से जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न थे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने यहाँ संकलित किया है। और साथियों, ये प्रश्न रीट भर्ती परीक्षा के साथ साथ अन्य परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो पहला प्रश्न है, इंडिया शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो साथियों, किताब के फ्रंट पेज पर ही लिखा हुआ है, पाठ के पहले पेज पे इंड सब इंड शब्द से निकला है, इंडिया शब्द की उत्पत्ति हुई है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। साथियों, दूसरा प्रश्न है, वर्ष की गणना किन के जन्म से मानी जाती है? साथियों, जो ईसवी सन है उसकी शुरुआत किसके जन्म से मानी जाती है? तो साथियों, ये मानी जाती है अपने ईसा मसीह के जन्म से मानी जाती है, तो इसका अपने बी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कारतूस किसे कहा जाता था? तो मिस्र में राजाओं तथा रानियों के रानियों के जो नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं, तो उन्हें कारतूस कहा जाता था। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। हमने यहाँ सुमिलित करके ही लिखा है। तो नर्मदा घाटी, आखेट तथा संग्रहण, मगध पहला बड़ा राज्य है, और गारो पहाड़ियाँ आरंभिक कृषि, और सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां हैं प्रथम नगर, और गंगा घाटी लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। गारो पहाड़ियाँ भारत में कौन सी दिशा में स्थित हैं? तो साथियों, भारत में गारो पहाड़ियाँ उत्तर पूर्व में स्थित है, तो इसका ए ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या पाँच का ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भोजन के लिए भोजन के लिए जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का संग्रह करने वाले लोग क्या कहलाते हैं? तो साथियों, जो भोजन के लिए जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादकों का संग्रह करने वाले लोग संग्राहक कहलाते थे, तो इसका सी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या छह का सी ऑप्शन सही है, संग्राहक। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सबसे पहले चावल जिन स्थानों पर उपजाया उपजाया गया वे स्थित थे।
तो साथियों, सबसे पहले गेहूं चावल विंध्य के उत्तर में दर्शाए गए थे, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा विंध्य के उत्तर में, तो ए ऑप्शन सही है, सातवें का ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अतीत में भारत में आम लोग कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे? ए ऑप्शन में संस्कृत, बी ऑप्शन में तमिल, सी ऑप्शन में ब्राह्मी, डी ऑप्शन प्राकृत। तो साथियों अतीत में लोग भारत में प्राकृत भाषा का उपयोग करते थे, तो इसका अपने डी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या आठ का डी ऑप्शन सही है। साथियों ये सभी प्रश्न जो NCERT की कक्षा छः की किताब है उससे लिए गए हैं, जो रीट की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, संस्कृत की आरंभिक कृति कौन सी है? तो साथियों संस्कृत की आरंभिक कृति ऋग्वेद है, तो इसका अपने बी ऑप्शन सही है, ऋग्वेद। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सबसे पहले कौन सी फसल उगाई गई थी? तो साथियों सबसे पहले गेहूं और जो फसल उगाई गई थी, तो दसवें का ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आखेट दूसरा पाठ शुरू हो गया है, तो आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पाद तक। तो साथियों अति प्राचीन काल के कौन से औजार आज भी बचे हुए हैं? तो ए ऑप्शन में पत्थरों के औजार, बी ऑप्शन लकड़ियों के औजार, सी ऑप्शन हड्डियों के औजार, डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो साथियों ये जो अति प्राचीन काल से हैं अभी ये पत्थरों के औजार बचे हुए हैं, तो इसका अपने ए ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या पाठ दूसरे का पहले का ए ऑप्शन सही है, पत्थरों के औजार अभी बचे हुए हैं। दूसरा है, सबसे पहले किस जंगली जानवर को मनुष्य ने पालतू बनाया था? ए ऑप्शन में गाय, बी ऑप्शन भेड़, सी ऑप्शन बकरी, डी ऑप्शन कुत्ता। तो साथियों सबसे पहले मनुष्य ने कुत्ते को पालतू बनाया था, तो अपने डी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या दूसरे का डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की और तीसरा प्रश्न है, बुर्ज बुर्ज होम कहाँ स्थित है? ए ऑप्शन वर्तमान पंजाब में, बी ऑप्शन वर्तमान कश्मीर में, सी ऑप्शन में वर्तमान नेपाल में, डी ऑप्शन वर्तमान अफगानिस्तान में। तो साथियों ये जो बुर्ज होम है वर्तमान में कश्मीर में स्थित है, तो इसका अपने वर्तमान कश्मीर में स्थित है, तो इसका अपने बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, नवपाषाण युग का आरंभ कब कब हुआ? तो साथियों नवपाषाण युग का आरंभ दस हजार साल पहले हुआ, तो इसका भी बी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भीम बेटका कहाँ स्थित है?
तो साथियों ये भीमबेटका आधुनिक मध्य प्रदेश में स्थित है, तो अपने इसका ए ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या पाँच में ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगला पाठ आ गया आरंभिक नगर, तीसरा पाठ शुरू हो गया है। सबसे पहले निम्न में से किसकी खोज हुई? तो साथियों बहुत ही सरल प्रश्न है। सबसे पहले हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में, तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है। 1921 में हड़प्पा की खोज हुई थी। अगला प्रश्न है, महास्नानागार निम्न में से किस शहर में मिला है? तो साथियों महास्नानागार और बड़े बड़े स्नानघर मिले हैं, बड़े बड़े अन्न के भंडार भी मिले हैं, मोहनजोदड़ो में मिले हैं, तो इसका ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोग ओमान से किस धातु का आयात करते थे? तो साथियों हड़प्पा के लोग ओमान से तांबा धातु का आयात करते थे, तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या तीसरे का ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, धोलावीरा नगर को कितने भागों में बांटा गया है? तो साथियों धोलावीरा नगर को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, तो इसके प्रश्न संख्या चार का सी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त बंदरगाह किस नगर में मिला है, जिसको गोदीवाड़ा कहा गया है? तो साथियों ये जो बंदरगाह है, बंदरगाह लोथल से मिला है, तो प्रश्न संख्या पाँच का उत्तर सी सही है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के नगरों के अंत की शुरुआत कब हुई? तो साथियों हड़प्पा के नगरों के अंत की शुरुआत उनचालीस सौ साल पहले हुई है, तो इसका बी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो साथियों हमने ये सुमेलित करके ही रखा है आपके साथ। तांबा राजस्थान से, सोना कर्नाटक से, टिन अफगानिस्तान से, बहुमूल्य पत्थर गुजरात से। तो अब बढ़ते हैं साथियों अगले पाठ, पाठ संख्या चार, क्या बताती हैं हमें किताबें और कब्रें। तो सोम क्या है? तो साथियों सोम एक पौधा है, तो इसका बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, सबसे पुराना वेद कौन सा है? दूसरा प्रश्न है, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो साथियों सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है, तो इसका अपना सी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या दूसरे का सी ऑप्शन, सी ऑप्शन सही है।
सी ऑप्शन ऋग्वेद। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद काल में जनता या पूरे समुदाय को क्या कहा जा कहा जाता था? ए ऑप्शन में विष, बी ऑप्शन दस्यु, सी ऑप्शन आर्य, डी ऑप्शन में केवलिय। तो साथियों ऋग्वेद काल में जनता या पूरे समुदाय को विष कहा जाता था, तो इसका अपने ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा कितने वर्ष पहले शुरू हुई थी? तो साथियों ये जो महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा तीन हजार वर्ष पहले शुरू हुई थी, तो इसका अपने डी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या चार का डी ऑप्शन सही है, तीन हजार वर्ष पहले। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तेलुगु कौन से भाषा परिवार की भाषा है? तो साथियों तेलुगु द्रविड़ भाषा परिवार भाषा परिवार की भाषा है, तो इसमें अपने सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, चरक के अनुसार मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चरक के अनुसार मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां होती है, तो इसमें सी ऑप्शन सही है। चरक के अनुसार 360, बहुत ही स्पष्ट लिखा हुआ है किताबों में कि चरक के अनुसार मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां होती हैं, जबकि ऐसे ही 206 हड्डियां होती हैं, जबकि नवजात शिशु में 270 हड्डियां होती हैं। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला पाठ आ गया है, राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। तो साथियों पहला प्रश्न है, युद्ध क्षेत्र में राजा का सहचर होता था। तो साथियों राजा का सहचर जो होता था उसको सारथी कहा जाता था, तो इसका अपने सी ऑप्शन सही है, सारथी। अगला प्रश्न है, युद्ध करना तथा लोगों की रक्षा करना किस वर्ग का कार्य था? तो साथियों युद्ध करना तथा लोगों की रक्षा करना ये क्षत्रिय वर्ग का कार्य था, तो इसका अपने बी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न है, महाजनपद काल में कौन सा कर सबसे महत्वपूर्ण था? तो साथियों महाजनपद काल में जो फसलों पर जो कर लगाया जाता था वो बहुत ही महत्वपूर्ण था, तो इसका अपना ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो साथियों मगध की प्रारंभिक राजधानी राजगृह थी। तो चौथे प्रश्न का उत्तर अपने डी ऑप्शन सही है, राजगृह। अगला प्रश्न है, सिकंदर कहाँ का राजा था? तो साथियों सिकंदर मैसिडोनिया का शासक था या राजा था, तो इसका अपने ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है, वैशाली किस राज्य की राजधानी थी? तो साथियों वैशाली जो वजी राज्य था उसकी राजधानी थी, तो इसका अपने डी ऑप्शन सही है, वैशाली वजी राज्य की राजधानी थी। अब है अगला पाठ। अगला पाठ है नए प्रश्न नए विचार। तो साथियों पहला प्रश्न है महात्मा पहला प्रश्न है महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो साथियों महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, तो अपने इसमें ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस स्थान पर हुई? तो साथियों महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई, तो इसका ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो साथियों महात्मा बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया, तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध की मृत्यु किस जगह हुई? तो साथियों महात्मा बुद्ध की मृत्यु कुशीनारा या कुशीनगर में हुई, तो इसका अपने सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध ने अपनी शिक्षा किस भाषा में दी? तो साथियों महात्मा बुद्ध ने अपनी शिक्षा प्राकृत भाषा में दी, तो इसमें अपने सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है दर्शन की योग पद्धति की स्थापना किसने की? तो साथियों दर्शन की योग पद्धति की स्थापना पतंजलि ने की, तो इसका अपने बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? तो साथियों जैन धर्म कर जैन धर्म में चौबीस तीर्थकर हुए हैं जैन धर्म में। तो साथियों जैन धर्म में चौबीस तीर्थकर हुए हैं, जिसमें पहले ऋषभदेव हैं, तेईसवें पार्श्वनाथ हैं और चौबीसवें महावीर स्वामी हैं। तो यहाँ प्रथम तीर्थकर के बारे में पूछा है, तो प्रथम ऋषभदेव है। प्रश्न संख्या आठ, वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं किस स्थान पर लिखी गई है? तो साथियों जो ये ये वल्लभी में लिखी गई है, तो इसके अपने डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कार्ले की गुफा किस राज्य में स्थित है? तो साथियों ये जो कार्ले की गुफा है ये अपने महाराष्ट्र में स्थित है, तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो साथियों ये सी टेट भर्ती परीक्षा में एक बार पूछा गया है कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समय के पास बैठना। अगला प्रश्न है सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है, ये कथन किसका है? तो साथियों ये कथन महावीर स्वामी का है, तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है।
अगला प्रश्न है, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया, ये पाठ है पाठ नंबर सात। तो साथियों, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की गई थी, पहला प्रश्न है। तो साथियों, मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की गई थी। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में बिंदुसार शासक बनते हैं और फिर उसके बाद में बिंदुसार के बाद महान सम्राट अशोक शासक बनते हैं। तो ये सूत्र भी हो गया मौर्य साम्राज्य का याद करने का, सी बी ए, सी का मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, बी का मतलब बिंदुसार, ए का मतलब अशोक, और बिंदुसार को अमित्रोचेष्ट भी कहते हैं। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अमित्रोचेष्ट किसे कहा जाता है? साथियों बता दिया आपको, अमित्रोचेष्ट या शत्रुओं का नाश करने वाला बिंदुसार को कहा गया है। तो इसमें अपने सी ऑप्शन सही है। अगला है, मेगस्थनीज किसका राजदूत था? तो साथियों मेगस्थनीज ने एक इंडिका किताब लिखी थी और ये सेल्यूकस निकेटर एक यूनानी शासक था, उसका राजदूत था। तो इसका डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, कलिंग युद्ध का वर्णन कौन से अभिलेख में? तो साथियों कलिंग युद्ध का वर्णन तेरहवें अभिलेख में है। तो इसमें अपने डी ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या चार का डी ऑप्शन सही है, तेरहवें अभिलेख का। अगला प्रश्न है, चीन की दीवार की लंबाई कितनी है? साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो साथियों चीन की दीवार की लंबाई छह हजार चार सौ चार सौ किलोमीटर दी हुई है। तो इसमें अपना सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का पतन कब शुरू हुआ? तो साथियों ए ऑप्शन में है तीन हजार वर्ष पूर्व पहले, फिर अगला ऑप्शन है, अगला ऑप्शन है लगभग तेईस सौ तेईस सौ वर्ष, बी ऑप्शन में लगभग सत्रह सौ वर्ष पहले, डी ऑप्शन में लगभग बाईस सौ वर्ष पहले। तो साथियों इसका मौर्य साम्राज्य का पतन लगभग बाईस सौ वर्ष पहले पतन शुरू हुआ था। तो इसमें अपने डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों, एक अगला महत्वपूर्ण बिंदु लिखा हुआ है, दक्षिणी भारत के पतन, पतन कहते हैं बंदरगाहों को काली मिर्च तथा अन्य मसालों के निर्यात की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। अब आठवां पाठ आ गया है, खुशवा खुशहाल गांव और समृद्ध नगर। तो भारत के उत्तरी हिस्से में गांव का प्रधान व्यक्ति क्या कहलाता था? तो साथियों गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। तो इसका सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है। अगला है, जातकों का संकलन किसने किया था? तो साथियों जातकों का संकलन बौद्ध भिक्षुओं ने किया था। तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है।
अगला प्रश्न है, भरूच का यूनानी नाम क्या था? तो साथियों भरूच का यूनानी नाम बेरी गाजा था, तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है। अगला है, भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग कब शुरू हुआ? तो साथियों भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग तीन हजार वर्ष पहले हुआ, तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, सांची किस राज्य में स्थित है? तो साथियों सांची मध्य प्रदेश में स्थित है, तो इसका अपने डी ऑप्शन सही है। अगला है, अरिकामेडु कहाँ स्थित है? तो साथियों अरिकामेडु पुडुचेरी में स्थित है, तो इसका ए ऑप्शन सही है। अगले बढ़ते हैं अगले प्रश्न, अगले पाठ की तरफ। अगला पाठ है व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री। तो पहला प्रश्न है, मुवेंदार में शामिल नहीं था, तो साथियों इसमें तीन शामिल थे, चोल शामिल थे, चेर शामिल थे, पांडी शामिल थे, जबकि जो ये सात वाहन है ये शामिल नहीं थे, तो इसका अपना ए ऑप्शन सही है। अगला है, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? तो साथियों बुद्ध चरित्र की रचना अश्वघोष ने की थी, तो इसमें अपने सी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले किस देश में हुआ था? तो साथियों रेशम बनाने की तकनीक का सबसे पहले प्रयोग या आविष्कार चीन में हुआ था, तो इसमें अपना डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा चीनी यात्री भारत यात्रा पर आया था? तो फासियन, स्वेनत्यांग, इतिंग्स ये सभी आए थे, तो इसमें अपना डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाला सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? तो सबसे प्रसिद्ध शासक था कुषाण, तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है। अब है अगला पाठ, नए साम्राज्य और राज्य। पहला प्रश्न है, समुद्रगुप्त की इलाहाबाद प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो साथियों ये इसको प्रयाग प्रशस्ति भी कहते हैं, तो इसकी रचना हरिसेन ने की थी, तो इसका अपना सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, विक्रम संवत की स्थापना किसने की थी? तो साथियों विक्रम संवत की स्थापना चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी, तो इसका ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हर्षचरित्र हर्षचरित के रचयिता बाणभट्ट है, तो इसमें अपने डी ऑप्शन सही है। अगला है ऐहोल, ऐहोल किन की राजधानी थी? तो साथियों ऐहोल चालुक्यों की राजधानी थी, तो अपने इसमें बी ऑप्शन सही है, चालुक्य। अब बढ़ते हैं ऐहोल चालुक्यों की राजधानी थी। अब है अगला पाठ, इमारतें, चित्र तथा किताबें। ये अंतिम पाठ हैं इस जो छठी कक्षा की पहली किताबें हमारे अतीत का भाग प्रथम। महरौली दिल्ली स्थित लौह स्तंभ में किस शासक के नाम का उल्लेख है? तो साथियों महरौली दिल्ली स्थित लौह स्तंभ में चंद्र राजा का उल्लेख है। तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है, पहले प्रश्न का ए ऑप्शन सही है। अगला है, मंदिरों में देवी देवताओं की मूर्ति किस स्थान पर रखा रखी जाती है? तो ये गर्भगृह में रखी जाती है। तो इसमें अपने डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम के रचयिता कौन है? तो साथियों तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम के लेखक इलांगो है। तो इसमें अपने ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, संस्कृत रामायण के लेखक कौन है? तो साथियों संस्कृत रामायण के लेखक वाल्मीकि हैं। तो इसमें अपने बी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्रसिद्ध शल्य चिकित्सक कौन थे? तो साथियों शल्य चिकित्सक सुश्रुत थे। तो इसमें अपने सी ऑप्शन सही है। तो साथियों ये थे कक्षा छः के भाग प्रथम के महत्व महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न। जो ग्यारह पार्ट हैं उसमें से जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे उन्हीं को हमने यहाँ पर संकलित किया है। और साथ ही हम जो कक्षा छः का दूसरा भाग है उसके भी जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको आपके लिए अति शीघ्र लाने का प्रयास करेंगे। साथ ही सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो अभी हाल ही में रीट परीक्षा होने वाली है उसके लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो साथियों आप इनका एक या दो बार देखेंगे तो आपको अवश्य याद हो जाएंगे। और इसके साथ आप JAIPAL SUCCESS POINT के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।